ISRO के चीफ S Somnath इंडिगो की फ्लाइट से यात्रा कर रहे थे और जैसे ही वो फ्लाइट के सीट पर बैठते हैं, जो केबिन क्रू थी उन्होंने अनाउंस किया, हम बहुत खुश हैं कि हमारे साथ आज ISRO के चीफ S Somnath सफर कर रहे हैं। और उसके बाद केबिन क्रू कहती है कि हम चाहते हैं कि सारे लोग ताली बजाकर सोमनाथ जी का स्वागत करें। सोमनाथ जी ने जैसे भारत का नाम रोशन किया है, वो डिजर्व करते हैं ये सब कुछ। और जैसे ही लोगों के कानों में ये आवाज गई, इंडिगो की उस फ्लाइट में तालियों की गड़गड़ाहट सुनाई देने लगी और एक मिनट के लिए सब लोग सब कुछ भूलकर एस सोमनाथ के लिए ताली बजा रहे थे, उनकी प्रशंसा कर रहे थे और ये सोच सोच कर गौरवान्वित हो रहे थे कि जिस फ्लाइट में हम बैठे हैं उसी फ्लाइट में ISRO के वो चीफ बैठे हैं जिस चीफ ने भारत को एक ऐसा रिकॉर्ड बनाने लायक बनाया जो विश्व में नंबर वन है। ISRO के चीफ ने क्या किया है ये भारत के सारे लोग जानते हैं। चंद्रमा के साउथ पोल पर भारत पहला ऐसा देश है जिसने सॉफ्ट लैंडिंग कर ली है। प्रज्ञान घूम रहा है ऊपर में और चंद्रमा पर काबू करने वाले एस सोमनाथ का स्वागत भारत के हर कोने में हो रहा है। सोमनाथ जी जहां भी जाते हैं उनका स्वागत होता है। और ये देखिए, इंडिगो की फ्लाइट की केबिन क्रू ने जब ताली बजवा दिया लोगों से, उसके बाद टोकन ऑफ लव के तौर पर एक प्यारा सा नोट भेजा, थोड़ी बहुत खाने पीने की चीजें भेजी और उस वक्त भी लगातार इंडिगो के उस फ्लाइट में तालियां बज रही थी। एस सोमनाथ मंद मंद मुस्कुराकर सारे लोगों का बधाई स्वीकार कर रहे थे और उनको भी गर्व ही हो रहा होगा अंदर से कि देखो आज मेरे 130 करोड़ देशवासी मुझे कितना प्यार दे रहे हैं। एस सोमनाथ को प्यार मिलना भी चाहिए। जो काम एस सोमनाथ ने किया है वो वाकई में गजब का है। सोमनाथ जी ने भारत को वो करवा दिया जो शायद हमारे बाद ही अब कोई करेगा, हो सकता है ना भी कर पाए, क्योंकि चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करवाना एक आसान बात तो नहीं है। और जब से ऐसा हुआ है, सोमनाथ जी भारत के किसी भी कोने में जा रहे हैं, वहां पर लोग उनको देखकर स्टैंडिंग ओवेशन दे रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं, कह रहे हैं सर आपके जैसा कोई नहीं है। पूरी कहानी आपको सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो कान्हा सेल्स के द्वारा प्रायोजित है। कान्हा सेल्स बिहार की एक ऐसी फर्नीचर की कंपनी है जो आपको बहुत ही कम पैसों में अच्छा फर्नीचर देती है। अगर आप इनसे पचास हजार रुपए का पैकेज लेंगे तो पलंग सोफा ड्रेसिंग के साथ साथ आपको उसमें बारह फर्नीचर मिलेगा। अगर आप इनसे अठहत्तर हजार का पैकेज लेंगे तो पलंग सोफा ड्रेसिंग के साथ साथ फ्रिज, कूलर और वॉशिंग मशीन भी मिलेगा। इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि बिहार, यूपी और झारखंड के 100 किलोमीटर के रेडियस में ये लोग फ्री में डिलीवरी करते हैं। और ये लोग ऐसा इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि इनके पास अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, जिसके चलते कम दाम में ये लोग फर्नीचर बनाते हैं और आपको अच्छा प्रोडक्ट भी दे पाते हैं। अब लौटते हैं एस सोमनाथ पर, वो आदमी जिसने ISRO के जरिए भारत को चांद पर पहुंचा दिया। ISRO के प्रमुख हैं एस सोमनाथ और जो हमने 23 अगस्त को चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी। जो हमारा लैंडर था विक्रम और जो हमारा रोवर है जो चांद पर घूम रहा है, उसकी परिक्रमा कर रहा है, खोज कर रहा है, जिसका नाम हमने प्रज्ञान रखा है, वो एस सोमनाथ के बदौलत ही हो पाया है। ISRO के चीफ होने का जो तमगा है वो कभी-कभी तो बड़ा अच्छा होता है, लेकिन कभी-कभी बड़ा बुरा भी होता है। आप पूर्व एस, ISRO के चीफ जो थे शिवन साहब, उनका चेहरा याद करिए। नरेंद्र मोदी के कंधे पर सर रखकर वो रो, वो रो रहे थे क्योंकि मिशन फेल हो गया था। लेकिन इस बार सोमनाथ जी ने उस मिशन को कामयाब कर दिया और कामयाब ऐसा किया कि भारत का बच्चा बच्चा सोमनाथ जी का नाम ले रहा है। और इंडिगो की फ्लाइट में भी वही हुआ। इंडिगो की फ्लाइट में एस सोमनाथ कहीं सफर कर रहे थे, कहीं जा रहे थे और जैसे ही एयर होस्टेस को, केबिन क्रू को मालूम पड़ा कि सोमनाथ जी इस फ्लाइट में बैठे हैं, वो अनाउंसमेंट करती हैं कि हमारे लिए बहुत गौरव की बात है कि हमारे साथ इस फ्लाइट में सोमनाथ जी ट्रेवल कर रहे हैं, जिन्होंने भारत को गौरवान्वित किया है। और वो कहती हैं कि हमें इनके लिए तालियां बजानी चाहिए। ऐसा सुनते ही फ्लाइट में बैठे सारे लोग एक साथ ताली बजाते हैं और लमसम दो मिनट तक सिर्फ तालियों की गड़गड़ाहट इंडिगो की उस फ्लाइट में सुनाई दे रही थी। एस सोमनाथ मुस्कुराकर सबका ताली स्वीकार कर रहे थे। उनको भी लग रहा था कि उन्होंने कोई बहुत बड़ा काम कर दिया है। अगर देश का आम आदमी किसी को अपना आइडियल माने, उसके लिए ताली बजाए, तो बिल्कुल आपको समझना पड़ेगा कि उस आदमी ने वाकई में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किया है और सोमनाथ जी ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम वाकई में किया है, भारत को गर्व करने का मौका दिया है। और ऐसे आदमी के लिए जब ताली बजती है तो सबको अच्छा लगता है। और सोमनाथ जी का वो वीडियो खूब वायरल हो रहा है। केबिन क्रू जिनका नाम पूजा शाह है, उन्होंने ही इस वीडियो को Instagram पर शेयर किया है और उस पर करोड़ों व्यूज अब तक आ चुके हैं। और ये सब कुछ उस सोमनाथ जी के लिए हो रहा है जो बतौर ISRO चीफ भारत को चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करवा चुके हैं और वहां पर ऐसा करने वाला भारत विश्व का पहला देश है। बाकी सोमनाथ जी के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम फिर जल्दी किसी नई खबर के साथ मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।